गाइस इस तरह की RC कार आपके पास भी होगी, मगर इसके अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है गाइस इस बैटरी की। गाइस कुछ समय चलने के बाद हमारी ये बैटरी ख़राब हो जाती है। हम इसको चार्ज करते हैं मगर थोड़ी देर के लिए चार्ज हो जाती है और ज़रा सी देर हमारी RC कार चलती है इस बैटरी से और ये बैटरी पूरी तरह से ख़राब हो चुकी होती है। आज की इस वीडियो में गाइस हम आपको बताने वाले हैं, अगर ये बैटरी आपकी ख़राब हो जाती है तो आपको क्या करना है। गाइस आपको इस तरह के रिचार्जेबल सेल लाना है मार्केट से। गाइस अगर आपकी ये बैटरी पंद्रह मिनट चलती होगी तो ये सेल गाइस पूरे पूरे बीस मिनट से पच्चीस मिनट चलने वाला है गाइस। जी हाँ गाइस, क्योंकि ये कंपनी के हैं और ये कंपनी हमको लोकल देती है। तो इसको रखते हैं साइड में और मैं आपको बताता हूँ कि आपको इसकी बैटरी, हमारी RC car की बैटरी कैसे बनाना है। तो जल्दी से मैं इन सेल को बाहर निकाल लेता हूँ गाइस। गाइस मैंने इन सेल को बाहर निकाल दिया है और देख लीजिए जैसा नॉर्मल सेल दिखाई देते हैं वैसे ही ये सेल दिखाई दे रहे हैं। अब हमको क्या करना है गाइस, आप किसी भी RC car की बैटरी इस तरह से बना सकते हैं, चाहे आपके RC कार में दो सेल लगते हों या फिर आपके RC car में एक सेल लगता है। आपको क्या करना है गाइस, ये जो आपकी पुरानी बैटरी है इसमें क्या करना है, इसको खोल के देखना है कि इसका नेगेटिव और पॉजिटिव किस तरफ है। तो हमारे पास एक और बैटरी है, हमने इसको खोल लिया है और यहाँ हम देखेंगे इसका पॉजिटिव किस तरफ है और नेगेटिव किस तरफ है। जिस तरह से इस बैटरी के अंदर कनेक्शन है ना गाइस, उसी तरह से हमको इसमें भी कनेक्शन करना है। जैसे कि गाइस यहाँ हमको दिखाई दे रहा है इसका प्लस पॉइंट इधर है, ये हमको भी हमारे नए सेल में प्लस पॉइंट इधर रखना है। हमको पता कैसे चलेगा कि हमारी पुरानी बैटरी में प्लस पॉइंट किधर है, तो मैं आपको बताता हूँ गाइस, यहाँ पर यहाँ आपको एक रिंग दिखेगी, ये इस तरफ रिंग है, यहाँ गोल गोल जो रिंग दिखाई दे रही है ना, ये ये रिंग दिखाई दे रही है ना, ये है इसका पॉजिटिव टर्मिनल। तो हमको क्या करना है गाइस, जिस तरह से इसके अंदर कनेक्शन है उसी तरह से हम कनेक्शन करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि कनेक्शन कैसे करना है और इसको रिचार्ज कैसे करना है। जी हाँ गाइस, इसको रिचार्ज करने के लिए कोई आपको अलग से चार्जर खरीदने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है गाइस। आपको जिस तरह से हम इस बैटरी को चार्ज करते थे उसी तरह से इसको भी चार्ज करेंगे और जिस तरह से इसके अंदर कनेक्शन है, ये पिन लगी हुई है, उसी तरह से इन सेल के अंदर भी हम कनेक्शन करेंगे। तो चले गाइस मैं इसका कनेक्शन कर लेता हूं और फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसके कनेक्शन मैंने कैसे किए हैं। सबसे पहले मैं आपको यहां पर जमा के बता देता हूं कि इसके अंदर प्लस माइनस किधर है और हम उसी तरह से हमारी बैटरी को भी जमा लेते हैं। चलिए, सबसे पहला सेल है इधर, ये इधर प्लस पॉइंट इधर है, उधर नीचे की तरफ, और वापस इसका प्लस पॉइंट ऊपर है तो हम भी इधर ऊपर की तरफ इसका प्लस पॉइंट का रखेंगे। उसके बाद गाइज अगली जो बैटरी है हमारी, जो इसका प्लस पॉइंट है वापस नीचे जाएगा और फोर्थ बैटरी जो है इसका प्लस पॉइंट ऊपर आएगा। इस तरह से हमको जमा लेना है। और कनेक्शन कैसे करना है गाइज, यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे के दोनों सेल जो इधर के हैं इन दोनों को जोड़ लेना है और इन दोनों को जोड़ लेना है। तो हम भी क्या करेंगे, इधर से भी कनेक्शन कर लेंगे, इधर से भी इन दोनों को जोड़ देंगे गाइज। और फिर इधर से ही ये दोनों बीच के सेल जुड़े हुए हैं तो हम भी बीच के सेल को यहाँ से जोड़ देंगे। तो चलिए पहले इनको जोड़ देता हूँ, फिर मैं आपसे मिलता हूँ।
गाइस हमने इन बैटरी को आपस में चिपका लिया है फेविक्विक से और ऊपर से ब्लैक टेप को भी लपेट दिया है, जिससे ये अच्छी पक्की हो गई है। अब करते हैं कनेक्शन।
गाइस यहाँ पर हमने कनेक्शन कर लिए हैं। जिस तरह से इस पुरानी बैटरी में कनेक्शन थे उसी तरह से हमने इधर भी वायर को सोल्ड कर दिया है यहाँ पर। और इस तरह घुमा के देखें तो यहाँ पर भी जिस तरह से ये दोनों सेल जुड़े हुए हैं, इसी तरह से हमने इन सेल को भी जोड़ दिया है। और यहाँ से जो प्लस का वायर निकल रहा था वो प्लस का वायर और ये माइनस का वायर, और यह रही हमारी पिन जो कि हमारी RC car के अंदर लगेगी। ये हूबहू हमारी जो RC car की बैटरी होती है गाइस उसी तरह से और उसी साइज में बनकर तैयार है हमारी RC car की बैटरी। पहले ये चलती थी पंद्रह मिनट और ये चलेगी गाइस पच्चीस से तीस मिनट आपकी RC car को आराम से चलेगी गाइस। अब हम इस बैटरी को इस RC car के अंदर लगाते हैं और देखते हैं क्या ये बैटरी इस RC car के अंदर वर्क करेगी। गाइस हमारी इस homemade Battery को इस RC car के अंदर हम लगाते हैं और देखते हैं ये ठीक से वर्क करती है या नहीं इस RC car के अंदर।
देख लीजिए इस तरह से पिन को लगा देना होता है और इसको।
देख लीजिए प्रॉपर फिटिंग आ चुकी है गाइस। जिस तरह से कंपनी की जो बैटरी होती है ना गाइस, वैसे ही हमारी ये वाली बैटरी भी इसके अंदर फिट हो चुकी है गाइस। अब इसके अंदर हमने बैटरी लगा दी है, ये देखिए। अब अच्छे से इसको लगा देते हैं और इसका बटन ऑन करते हैं यहाँ से और देखते हैं हमारी आरसी का। गाइस देख लीजिए इसके अंदर ये लाइट चलने लग गई है। अब चेक करते हैं इस रिमोट से क्या हमारी RC कार चल पाएगी। करो वन टू थ्री, one two three.
करो।
ओ गाइस
बहुत ही पावरफुल है यार ये तो।
और देख कितनी ज़्यादा पावरफुल है, देखो
और भयंकर भाग रही है यार।
ये बहुत ही ज़्यादा पावर आ चुका है। और हमारी homemade Battery गाइस हमारी इस RC car के अंदर वर्केबल है, बहुत हंड्रेड परसेंट वर्किंग है गाइस। ये ट्रिक आप भी करो, अपनी RC car की खराब बैटरी को चेंज करो इस तरह से। वीडियो अगर आपको जरा सा भी हेल्पफुल लगा हो गाइस तो इस वीडियो को लाइक कर दो और अपने दोस्तों में शेयर कर दो। आज के बाद आपकी RC कार रुकने वाली नहीं है गाइस। अब दिल खोल के चलाओ अपनी RC car.